नमस्ते दोस्तों, Pooja ki Rasoi में आपका स्वागत है। ठंडियों का मौसम शुरू हो गया है तो आज मैं लेकर आई हूँ आप सभी के लिए मूली और गाजर का इंस्टेंट अचार, जिसे आप 10 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं और इसे खा सकते हैं और आप इसे एयर टाइट बॉक्स में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो शुरू करते हैं अचार बनाने की रेसिपी। रेसिपी बनाने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अचार बनाने के लिए पहले हम अचार का मसाला बना लेते हैं। इसके लिए हमने गैस पर एक पैन रख दिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं काली राई। राई को हम एक मिनट तक भून लेते हैं। हमें इसे एक मिनट तक भूनते हो गया है तो अब इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच जीरा, एक चम्मच साबुत धनिया, 10 से 12 काली मिर्च, आधी चम्मच मेथी दाना और एक चम्मच हम डाल देते हैं इसमें सौंफ। और सारी चीज़ों को एक से दो मिनट तक हम अच्छे से भून लेते हैं। मसालों को हमें जलाना नहीं है, इसी प्रकार चलाते हुए हमें मसालों को भूनना है। एक दो मिनट बाद हम देखेंगे कि मसाला हमारा भून गया है। तो अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और इन मसालों को हम ठंडा होने रख देते हैं। तो मसाले को डाल देते हैं हम एक जार में और इसका ढक्कन बंद करके हम इसे पीस लेते हैं। तो मसाले को हमने पीस लिया है और मसाले को हमें इस प्रकार से दरदरा पीसना है, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है। तो अब बना लेते हैं हम इसका अचार। तो मसाले हमारे भुन गए हैं तो अब बना लेते हैं हम अचार, जिसके लिए हमने एक गैस पे रख दी है कढ़ाई। अब इसमें हम डाल देते हैं आधी कटोरी तेल और तेल को हल्का गर्म होने देते हैं। तेल के गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे 10 से 15 लहसुन की कली, 300 ग्राम के करीब लंबी लंबी कटी हुई हरी मिर्च और साथ में ही डाल देते हैं 2 चम्मच हल्दी पाउडर और 2 चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी हींग और सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेते हैं। तो सारी चीज़ों को हमने मिक्स कर दिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं 200 ग्राम गाजर और मूली की क्वांटिटी हमने थोड़ी सी गाजर से ज़्यादा रखी है। अब इसमें हम डाल देते हैं पिसा हुआ मसाला और 2 चम्मच नमक। नमक थोड़ा ज़्यादा ही जाता है अचारों में। और अचार को थोड़ा खट्टा बनाने के लिए हम इसमें डाल देते हैं 2 चम्मच अमचूर पाउडर। आप चाहें तो इसमें नींबू का रस या विनेगर भी डाल सकते हैं। अब हम सारी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं और इसे मिक्स करते करते पका लेते हैं। तो सारे मसाले को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसे 1 मिनट तक पकने और देते हैं। अचार को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो मूली पानी छोड़ने लगेगी, जिससे अचार का टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो हमारे 1 मिनट हमारे हो गए हैं तो गैस को हम ऑफ कर देते हैं। अगर आप अचार को बहुत ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रखना चाहते हैं तो आप इसमें 1 कटोरी सरसों का तेल गर्म करें और उसे थोड़ा सा ठंडा होने दें और इसमें डाल दें और इसे एक एयर टाइट बॉक्स में रख दें। तो आप इसे काफ़ी महीनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। मेरे घर में ये अचार कुछ हफ्तों तक ही बचेगा, इसलिए मैं इसमें सरसों का तेल नहीं डाल रही हूँ। तो अचार हमारा बिल्कुल तैयार है। अब इसे हम एक एयर टाइट बॉक्स में रख देते हैं। तो आप इस ठंडी इस अचार को बनाइए और अपने फैमिली वालों का खाने का स्वाद बढ़ाइए और आपका ये अचार फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है और काफ़ी दिनों तक ये स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो है ना ये मज़ेदार सा अचार। और इस प्रकार से इसका ढक्कन बंद कर देते हैं। तो अचार हमारा एकदम तैयार है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.